Arsh news की सारी खबरें आप तक।
तिमारपुर थाने की टीम ने एक कुख्यात लुटेरे को गिरफ्तार किया। एक चाकू, सात मोबाइल फोन और एक मोटरसाइकिल बरामद की। डीसीपी सागर सिंह कलसी ने मंगलवार की रात मीडिया को बताया कि तिमारपुर थाने को एक पीसीआर कॉल प्राप्त हुई थी डीडी नंबर तैंतीस ए के माध्यम से, जिसमें कॉलर ने बताया कि चोर चोरी करके भाग रहा था, जिसे किसी वाहन ने टक्कर मार दी और घायल हो गया है। जिसके बाद पीसीआर कॉल के बाद पुलिस टीम मौके पर पहुंची, जिसमें महिला सब इंस्पेक्टर मंजू को चिन्हित किया गया था और आगे की आवश्यकता कार्रवाई, जिस पर आईओ महिला सब इंस्पेक्टर मंजू और हेड कांस्टेबल मनोज पहुंचे अंबेडकर यूनिवर्सिटी के पास तारा चौक पर, जहां देखा कि एक स्कूटी और एक मोटरसाइकिल पड़ी है और हेलमेट भी पड़े हैं और उस पर खून भी लगा हुआ है और दो लोग घायल हैं और उनको तुरंत हॉस्पिटल लेके गए, जहां पता चला कि कि एक स्कूटी सवार शिकायतकर्ता जिसके चोट लगी थी, उसको बाइक सवार दो लुटेरों ने लूटा था, उनसे मोबाइल फ़ोन छीन लिया था और शिकायतकर्ता ने दोनों लुटेरों को पकड़ा, मगर एक ने चाकू से वार कर दिया और उसके घायल कर दिया और दूसरा साथी आरोपी का बाइक छोड़ के वहां से फरार हो गया था। बहरहाल पुलिस ने उसी टाइम दोनों को हॉस्पिटल सबसे पहले भर्ती कराया, पूछताछ की तो पता चला कि एक शिकायत करता है और एक उसमें लुटेरा है। जहां पर पुलिस ने शिकायतकर्ता का बयान सुना, जो कि शिकायतकर्ता का नाम सत्यपाल है, इनका बयान सुना और मामला दर्ज किया, जिसकी प्राथमिक संख्या नंबर तीन सौ बत्तीस बटा बाईस, धारा तीन सौ बानवे, तीन सौ चौरानवे, तीन सौ सत्तानवे, चार सौ ग्यारह बटा चौंतीस आईपीसी के तहत मामला दर्ज किया था। आरोपी को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के बाद थाने लेके आए, जहां आरोपी से पूछताछ की तो आरोपी ने अपना अपराध कबूल कर लिया और कहा कि अपने साथी के साथ वह लूट के इरादे से घूम रहा था और शिकायतकर्ता को भी लूटा था। आरोपी का नाम चंद्रहास उर्फ छोटू, निवासी फौजी कॉलोनी मुकुंदपुर का, इसकी उम्र तेईस साल है। ये भलस्वा डेयरी थाने का बीसीबी है। वहीं आरोपी ने अपने दूसरे साथी के बारे में बताया जो फरार है। पुलिस दूसरे आरोपी को पकड़ने का प्रयास कर रही है। बहरहाल आरोपी के पास से सात मोबाइल फोन, एक चाकू और एक मोटरसाइकिल बरामद की है। वहीं दूसरे आरोपी जिसका नाम अमरदीप है, वह अभी फरार है, उसको भी पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है।